नमिश्कर बैरचा सिंग स्वागत करती हूँ आपका हमारे खास कारिक्रम आज के राशिफल में कहते हैं कि ग्रहों की चाल से हमारे भागे का रास्ता तै होता है ग्रह जहां जहां जाते हैं उसी तरह हम भी सुई की तरह नाचते रहते हैं अच्छे बुरे कर्म हमारे ग्रहों के कारण ही होते हैं ऐसे में लोगों के मन में ये जानने की उत्सक्ता होती है कि उनका आने वाला दिन कैसा रहेगा ये चीजों में उन्हीं लाब मिलेगा और क्या काम करने से उन्हें हानी होगी उनकी इस दुविधा को दूर करने के किसी नवीन यूजना आदी पर खर्च होने की संभावना है, अपने विभार को अच्छा बनाई रखें उपाए, आज श्री राम चरित मानस का पाट करें व्रिशब राशी, आज आपको सुस्ती एवं आलेस्य से बचना होगा, चुस्ती एवं फुर्ती के साथ अपने कारी पर पूरे मनो योग से ध्यान देना होगा कारी शेत्र में वेर्द भाग दोड बनी रहे ही उपाए, शनी चालीसा का पाट करें मिथुन राशी, आज कोट के चहरी के मामले में आपके खिलाप निर्ड़ आ सकता है, अता आप ठीक से पैवी करें, परिवार में कटोर वाड़ी का प्रयोग ना करें उपाए, माधा लक्षमी को गुलाब का इत्र चढ़ाएं, गुलाब के इत्र का प्रयोग करें करक राशी, आज कारेशित्र में नए मित्र बनेंगे, नौकरी में वाहन सुख बढ़ेगा, बेरोजगारों को रोजगार मिलेगा उपाए, बुद्ध मंत्र का जाप 108 बार करें सिंग राशी, आज बंधन मुक्ठोंगे, कारावाज से छूट जाएंगे, खेल कूस से जुड़े लोगों को विशेश सफलता एवं सम्मान मिलीगा उपाए, पीपल के पेड को कच्छे दूद और जल से सीचें और पूजन दीपक आदी करें कन्या राशी, आज संतान के दायत्व की पूर्ती होगी, किसी अभिन्य मित्वर से भेंट होगी, विद्यार्थियों के अध्यन में अभिरुची रहेगी उपाए, भवन की दहलीज की पूजा करें तुल्या राशी, आज का दिन आपके लिए सकारात्मक रहीगा, पहले से रुके हुए कुछ कारें बनने की संभावन रहीगी, समाज में बान प्रतिष्ठा की वृद्धी होगी, उपाए, आज भीगी मूं का दान करें धैनू राशी, आज कोई शुम सवाचार मिरेगा, सगे संबंदियों, इस्टमित्रों के संयोग से कारें की मुश्किलिं कम होगी, समाज में उच्च पद प्रतिष्ठत लोगों के साथ संपर्ग बढ़ेंगे, उपाए, आज हन्मान जी को नार्यल चढ़ाएं मकर राशी, आज रोजगार के अफसर प्राप्त होंगे, किसी महत्तफोर्ण कारे की बाधादूर होगी, कारे शित्र में योजना बद्ध ठंग से कारे संचालन करना लाबदायक रहेगा कुम्भे राशी, आज आपका दिन उतार चढ़ाओ भरा रहेगा, धैरे पूर्वक कारे करें, विरोधियों से सावधान रहें उपाए, श्रिगडेश शालीसा का पाट करें, गडेश जी को बूंदी के लड़ू का अबहोग लगाएं मीन राशी, आज का दिन मिश्रित फल प्रदायक रहेगा, दिन की शिर्वाद अति सुक एवं उन्नती कारक रहेगी, किसी लंबी दूरी की यात्रा या विदेश यात्रा पर जाने के योग वनेंगे उपाएं, आज पीपल की पेड के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाएं गौर तलब है कि राशी फल हमारे पूरे दिन के कारेकाल को बताता है, जिसे लोगों के मन से ये शन का दूर हो जाती है कि उनका आज का दिन कैसा जाएगा खेर आज के राशी फल में बस इतना ही, देश दुनिया की तमाम कबरों की जानकारी के लिए देखते रहे है सीरिम्स भारत हर खबर आपके साथ आपके हाथ